नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आकाश कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Cric Akash। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, इस समय भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया के साथ चार टेस्ट मैचों की श्रृंखला खेलने में व्यस्त है। इस श्रृंखला के दो मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिनमें दोनों टीमें एक एक अंकों के साथ बराबरी पर हैं। अब इस श्रृंखला का तीसरा मुकाबला आज 26 दिसंबर को ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में खेला जा रहा है। तीसरे टेस्ट मैच से पहले ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एक चौंकाने वाली खबर आ रही है। मीडिया खबरों के अनुसार 26 दिसंबर को होने वाले टेस्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया टीम अपने 15 सदस्यीय टीम में एक महज सात साल के बच्चे को शामिल करने जा रही है, जो भारत के खिलाफ इस टेस्ट मैच में कप्तानी करेगा। जानकारी के लिए आपको बता दें कि सात वर्षीय खिलाड़ी का नाम आर्ची शेलर है। दरअसल आर्ची शेलर अच्छी को दिल की गंभीर बीमारी है और वह अपने तीसरे ओपन हार्ट ऑपरेशन की तैयारी कर रहे हैं। इस दौरान उनकी इच्छा थी कि वह एक बार ऑस्ट्रेलिया टीम की कप्तानी करें। अतः क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने मेक ए विश फाउंडेशन के साथ मिलकर सात साल के आर्ची शेलर के ऑस्ट्रेलिया टीम के कप्तान बनने के सपने को सच करने का कार्य किया है। आपको बता दें कि उनके माता पिता इस फैसले से बहुत खुश हैं और आर्ची शेलर नेट सेशन में नाथन लियोन जैसे स्पिन गेंदबाज के साथ leg spin गेंदबाजी का अभ्यास भी कर रहे हैं। तो दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया टीम मैनेजमेंट के इस नेक फैसले के लिए एक लाइक तो बनता है। तो दोस्तों, अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें और आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। और आगे ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहें Cric Akash के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।